हाई फ्रेंड आज मैं एक एंटिबाइटिक टैबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूँ जो 200 मिलिग्राम टैबलेट ब्रांड नेम सी है मार्केट में उपलब्ध होता है कोरोना रेमेडी इस प्राइवेट लिमिटेट के द्वारे इसका प्रोडक्शन क्या जाता है कमपोजिशन की रूप में इसमें सिफ प्रोडक्शिंग प्रोक्श्टिल 200 मिलिग्राम की मातरा में उपलब्ध होता है पीमत के अगर बात करें तो 10 टैबलेट का एक इस टिप मार्केट में 183 रूपीज का उपलब्ध होता है फ्रेज़ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सबसक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबसक्राइब कर लें टाकि आने वाले सारे विडेयो के नोटिफिकेशन अप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी विडेयो को मिस्त ना करें अगर आपने इस product को इस्तिमाल किया है तो आपके क्या-क्या experiences रहें comment section पर लिख कर मुझे जरूर बताएं आई फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कुछ बैकलपिक ब्रांड्स के बारे में गुड्सफ टूहनड़ा टाबलेट जिसे mankind pharma लिमिटेट के दौर बाष बनाये जाता है जि पॉर्ड्सफ मिलीग्राम टाबलेट जिसे FDC لिमिटेट के दौरणफर्णाता है back to guard 200 mg tablet जिसे ईंडोको रिमिडीज लिमिटेड क parkedा बनाए जाता है and work the drug step 200 mg tablet जिसे लूपिन लिमिटेड के दोरा बनाए जाता है friends market में मिलने वाले same composition के साथ develop यह कुछ ऐसे different brands होते है जो आप इस medicine के ना मिलनी के इस तेEr manner purchase कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं, आपको एफेक्ट सेम मिलता है, क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल होता है, वह सेम होता है. आये फ्रेंड सब बात करते हैं मेडिसिन के बारे में तो इस मेडिसिन के अगर प्रामुक इस्तिमाल के बारे में मैं बात करूँ तो यह जो बैक्टिरिया से होने वाले संकर्मन होते हैं उसके इलाज के लिए इस मेडिसिन को इस्तिमाल किया जाता है इस मेडिसन से आपके सरीर में इंफिक्टेरिया जो होते हैं वैक्टिल होते हैं इस दवा का स्टमाल कई अलग अलग प्रकार के संकरमन जैसे मस्टिसक में होने वाले, मैनेंजाइटीस, फेपडो में होने वाले नीमोनिया, कान, पेसाप, मुत्रमार्ग, हड्डियों और जोडों, तुचा रोग, रक्त और हड़े की इलाज के लिए किया जाता है यह दवा आम तोर पर आपको कुछ दिनों के अंदर बहतर महसूस कराती है लेकिन डाक्टर की एड्वाइस के अनुसार आपको इसे बराबर समय तक लेते रहना चाहिए अगर आप बहतर महसूस कर रहे हों तब भी क्योंकि समय से पहले अगर मेडिसिन को आप बंद करते हैं तो इन्फेक्शन वापस आ सकता है और इलाज करना कठीन हो जाता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुक साइड इफेक्ट के बारे में तो फ्रेंड्स इस दवा से होने वाले अधिकान साइड इफेक्ट में डाक्टर के सलाह लेने के जरूरत नहीं होती है क्योंकि यह सामान इफेक्ट को कम्प्लीट करने के दौरान होने वाले कुछ साइड इफेक्ट होते हैं और मेडिसिन के नीमित रूप से सेवन करने के पसचाथ जब आप इसका कोर्स बंद करते हैं तो यह अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं इसके कुछ प्रमुक साइड इफेक्ट की बात करें फ्रेंड्स तो रैसेस कहोना जीमिचलाना और डारिया यानि दस्त गला लगना हो सकता है इस मेडिसिन को इस्तमाल करने के लिए फ्रेंड्स आपको डाक्टर के सलाह लेना चाहिए मेडिसिन को ثابت निगलना चाहिए, इसे चबाना, कुछलना, तोड़ना या पीसना नहीं चाहिए इस मेडिसिन को भोजन के पषचात लेना अधी कुछित माना गया है अब फ्रेंड्स अगर कुछ सेक्टि फीचर्स के बात करें तो इस मैडिसिन को लेने के दारान आपको एलकोहल का सेवन नहीं करना चाहिए गर्भवस्ता और इस तनपान में पीरेड में अगर आप हैं तो आपको अपने डाक्टर से परामर्ज करना चाहिए उसके पस्चाथी मैडिसिन को लेना चाहिए किड्नी रोग और लिवर रोग की समस्य से अगर आप जूच रहे हैं तो बहतर होगा कि अपने डाक्टर से परामर्ज करें इसके पस्चाथी मेडिसिन को सेवन करें तो फ्रेंड्स यह थे एक छोटा से रोगी मेडिसिन के उपर मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स से वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें